नमस्कार दोस्तों, अब हम बात करेंगे एग्रीकल्चर कमोडिटी की। कल हमने एग्रीकल्चर कमोडिटी में कुछ गिरावट आते हुए देखी है। अगर हम जीरे की बात करें तो जीरा में सपोर्ट बारह हज़ार नौ सौ का रहेगा, रेजिस्टेंस तेरह हज़ार चार सौ। टर्मरिक में सपोर्ट पाँच हज़ार नौ सौ साठ, रेजिस्टेंस छः हज़ार एक सौ साठ। कोरिएंडर में सपोर्ट पाँच हज़ार नौ सौ सत्तर, रेजिस्टेंस छः हज़ार दो सौ नब्बे। स्पाइसेस के अंदर हालांकि ट्रेंड पॉजिटिव है, हमें लगता है कि लोअर लेवल से यहाँ खरीदारी देखने को मिल सकती है। वहीं अगर हम सोयाबीन और एडिबल ऑयल्स की बात करें तो कल हमने सोयाबीन में अप्रिसिएशन आते हुए देखा। यूएस मार्केट में क्रॉप कम होने की वजह से, यूएसडीए की रिपोर्ट में आने की वजह से एक तेज़ी का ट्रेंड देखने को मिला। सोयाबीन में सपोर्ट चार हज़ार पाँच सौ सत्तर, रेजिस्टेंस चार हज़ार सात सौ नब्बे। आरएम सीड में ट्रेंड डाउन रहेगा, यहाँ पे सपोर्ट पाँच हज़ार छः सौ, रेजिस्टेंस पाँच हज़ार आठ सौ दस। रिफाइंड में भी ट्रेंड डाउन रहेगा, यहाँ पे सपोर्ट ग्यारह सौ चौंतीस, रेजिस्टेंस ग्यारह सौ सत्तावन। क्रूड पाम ऑयल में भी ट्रेंड डाउन रहेगा, यहाँ पे सपोर्ट नौ सौ चौंसठ, रेजिस्टेंस नौ सौ अट्ठासी। वहीं अगर हम कपास और कॉटन की बात करें तो वहाँ पर हमने ट्रेंड पॉजिटिव होते हुए देखा है। कॉटन में सपोर्ट बीस हज़ार नौ सौ, रेजिस्टेंस इक्कीस हज़ार आठ सौ, यहाँ पर खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। कुकुड़ के अंदर भी हमें लगता है कि लोअर लेवल्स पर खरीदारी की जा सकती है, डिमांड बढ़ने की वजह से भावों को सपोर्ट मिल सकता है। यहाँ पे सपोर्ट उन्नीस सौ अस्सी, रेजिस्टेंस इक्कीस सौ साठ। कल ग्वारसीड ग्वारगम में हमने एक अच्छी तेज़ी आते हुए देखी है। ग्वारगम और ग्वारसीड में ट्रेंड पॉजिटिव रह सकता है। ग्वारगम में सपोर्ट पाँच हज़ार नौ सौ चालीस, रेजिस्टेंस छः हज़ार दो सौ तीस। ग्वारसीड में सपोर्ट तीन हज़ार आठ सौ तीस, रेजिस्टेंस चार हज़ार चालीस। वहीं चने के अंदर भी हमने कल एक गिरावट आते हुए देखी है। चने के अंदर अच्छी क्रॉप आने की वजह से भावों में कुछ सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। इंट्राडे के लिए यहाँ पर बिकवाली कर सकते हैं। सपोर्ट चार हज़ार तीन सौ साठ, रेजिस्टेंस चार हज़ार पाँच सौ सत्तर। आशा करते हैं आपको इस जानकारी से फ़ायदा मिलेगा। धन्यवाद।